Hi guys, welcome to MyOnlineCA. My name is Ankush. आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे इनकम टैक्स और capital gain on sale of property. कैसे आप अगर अपनी प्रॉपर्टी कोई सेल करते हैं तो उस पर इनकम टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा या Capital Gain कैसे कैलकुलेट होगा, उस टैक्स को कैसे आप एग्जम्प्ट कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं। प्लस कुछ सेक्शंस होते हैं, section 54, 54EC, उन सेक्शंस के बारे में भी आज हम लोग डिटेल में बात करने जा रहे हैं। सो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं टाइप ऑफ गेन। हम लोगों को कैलकुलेट करने से पहले ये पता होना चाहिए कि गेन होते कौन कौन से हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हम सिर्फ प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, ना ही ज्वेलरी की बात कर रहे हैं, ना एडवेंचर्स की, ना शेयर्स की। तो सब पर कैलकुलेट करने का तरीका अलग-अलग होता है। तो यहाँ पे मेन होता है पीरियड ऑफ होल्डिंग। आपने अगर प्रॉपर्टी को 2 साल से कम होल्ड किया है तो वो कैलकुलेट होगा शॉर्ट टर्म, और अगर आपने प्रॉपर्टी को 2 साल से ज़्यादा होल्ड किया है तो वो कैलकुलेट होगा लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म पर 20% का टैक्स रहता है, शॉर्ट टर्म पर नॉर्मल टैक्स स्लैब्स रहती हैं। नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं कि how to calculate the gain. Gain अगर हम लोग एक लेमन लैंग्वेज में बात करें तो लेमन लैंग्वेज में हमें पता है sales minus cost that is a gain. अगर मैंने 2005 में कोई प्रॉपर्टी खरीदी 2 लाख रुपए की और आज अगर मैं उसको 22 लाख का बेच रहा हूँ तो 22 लाख माइनस 2 लाख दैट इज अ 20 लाख। 20 लाख को पे हम लोगों को टैक्स पे करना ही हमारे लिए एक सीधी सीधी सरल भाषा में एक गेन होता है 20 लाख का। बट गवर्नमेंट क्या कहती है, गवर्नमेंट कहती है कि आपने उन 15 सालों में 17 सालों में जो भी हैं उन 15-17 सालों में आपने कुछ इंप्रूवमेंट की होगी, या टैक्स पेयर कहता है हम लोगों ने कोई एडिशंस, कुछ रिपेयर्स, कुछ मेंटेनेंस करी होगी, उस चीज़ को भी अलाउ कर देंगे, उससे हम बोलते हैं कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। ठीक है, वो भी अलाउ हो जा वो भी अलाउ हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि आपने प्रॉपर्टी जो खरीदी थी या मैंने जो प्रॉपर्टी खरीदी थी वो प्रॉपर्टी खरीदी थी 5 लाख रुपए की या 2 लाख रुपए की, हमारे एग्जांपल में 2 लाख रुपए था, बट उसको आज अगर मैं खरीदने जाऊंगा तो वो 2 लाख की तो मिलेगी नहीं मेरे को कहीं पर। तो क्यों? क्योंकि उसका एक इन्फ्लेशन इंडेक्स भी आया है। तो गवर्नमेंट ने वो अलाउ कर दिया कि हाँ जी, हम आपकी इन 15-17 सालों को देखते हुए आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन भी इंक्रीज कर देंगे। उसका हम एक मेथड दे देंगे कि आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे बढ़ाई जाए, वो इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपकी सेल्स वैल्यू में से माइनस होगी। मतलब मेरे एग्जाम्पल में बीस ला-, 22 लाख की मैंने प्रॉपर्टी बेची थी, 2 लाख की मैंने खरीदी, 2 लाख को इंडेक्स किया जाएगा, लेट सपोज 11 लाख रुपए बनता है, तो 22 लाख माइनस 11 लाख रुपए, 11 lakh minus cost of improvement. Cost of improvement मैंने लेट सपोज, आ, 5 लाख की कुछ, आ, एडिशंस वगैरह कर दी थी, 11 माइनस 5 दैट इज 6 लाख रुपए, 6 लाख रुपए मेरा Capital Gain हो जाएगा। आप मेरे पास एक एग्जांपल भी है इसको लेकर के, मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है इंडेक्सेशन। इंडेक्सेशन एक प्रोसेस है जिसमें कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को इंक्रीज किया जाता है, एडजस्ट किया जाता है अगेंस्ट इन्फ्लेशनरी राइज। ठीक है, ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को इंक्रीज किया जाता है। गवर्नमेंट ने एक, अ, फॉर्मूला दिया हुआ है कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को कैसे इंक्रीज किया जाएगा। Cost of acquisition divided by एक इन्फ्लेशन इंडेक्स है इनटू इन्फ्लेशन इंडेक्स जो कि करंट ईयर का चल रहा है। ठीक है, अब हम मान के चलते हैं 2001-2 में एक प्रॉपर्टी मैंने खरीदी थी, तो प्रॉपर्टी की वैल्यू है दो लाख रुपए, दो लाख डिवाइडेड बाय सौ, मतलब वो दो लाख डिवाइड बाय सौ इंटू इस साल का तीन सौ सत्रह, इक्कीस बाईस का मैं, मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, तो तीन सौ सत्रह, तो हमारी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। एक एग्जाम्पल भी दे रखा है, राजा ने परचेज करी है मई दो हज़ार पाँच में चौरासी हज़ार रुपये की परचेज करी थी और दस लाख दस हज़ार रुपये की बेची, ठीक है। दस हज़ार रुपये कॉस्ट मतलब कुछ खर्चा हुआ उसने, तो दस, दस लाख दस हज़ार रुपये उसके पास आए, दस हज़ार रुपये ब्रोकरेज माइनस करी, नेट कंसिडरेशन दस हज़ार आई, उसमें से कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन कैसे करी, कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन थी तो चौरासी हज़ार पे, और दो हज़ार पाँच छः का हम लोग अगर देखें इंडेक्सेशन है कितना, दो हज़ार पाँच छः का है इंडेक्सेशन आपका एक सौ सत्रह, तो क्या करा गया ये एग्जाम्पल में eighty four thousand divided by एक सौ सत्रह इंटू तीन सौ सत्रह, जो भी इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आई वो आपने नेट सेल कंसिडरेशन में से माइनस करके बैलेंस आपका टैक्स Capital Gain आ गया, वो बैलेंस आ गया आपका Capital Gain. मतलब अभी तक हम लोगों को जो पता था वो था सिर्फ सेल्स माइनस कॉस्ट, बट अब है sales minus less of less index cost of acquisition less cost of improvement, ठीक है। बेसिक एग्जम्पशन बेनिफिट मिल जाएगा आपको, जो भी ढाई लाख की हमारी स्लैब मिलेट्स है वो सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे। बट अगर सिर्फ Capital Gain है और आपकी कोई डिडक्शन एटी सी से लेकर एटी यू में है वो नहीं मिलेगी। लेट्स सपोज एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको कि आपकी Capital Gain है पाँच लाख रुपए, आपने एटी सी में ढाई, डेढ़ लाख रुपए माइन-, इन्वेस्ट कर रखा है, तो पाँच लाख में से वो डेढ़ लाख बिल्कुल नहीं माइनस होगा, बट ढाई लाख जरूर माइनस हो जाएंगे बेसिक एग्जम्पशन लिमिट वाले, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि हम लोगों ने Capital Gain Exemption है जो कि, अ, Capital Gain Exemption, आपने अगर कोई प्रॉपर्टी परचेज कर ली, दैट मीन्स जो भी आपको अमाउंट नेट कंसिडरेशन जो आपको मिला वो आपने इन्वेस्ट कर दिया किसी और रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी पर, तो आपका पूरा का पूरा टैक्स एग्जम्प्ट हो जाएगा अंडर section 54, जो हम लोग स्टार्टिंग में बात करते हैं कि 54 और 54 ईसी की बात करेंगे। तो ये होता है कि आपने कोई प्रॉपर्टी परचेज करी, that means investing the sale amount in the purchasing of other property, long term पूरा का पूरा एग्जम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। बट कंडीशंस गवर्नमेंट ने क्या लगाई हुई है कि आपको या तो एक साल पहले जब आप प्रॉपर्टी आपने जो बेची है उससे एक साल पहले या उसके दो साल के बीच बीच में आपको एक प्रॉपर्टी को खरीदना है या कंस्ट्रक्शन करनी है तीन साल के अंदर अंदर जब से आपने प्रॉपर्टी को बेचा है। अगर आपने प्रॉपर्टी को बेचा है बारह मई दो हज़ार बाईस में, ठीक है, बारह मई दो हज़ार बाईस में, तो आपको कब तक खरीद लेनी है, बारह मई, ग्यारह मई दो हज़ार चौबीस तक तो खरीद लेनी है। या फिर कंस्ट्रक्शन अगर जो कर रहे हो आप तो वो ग्यारह मई दो हज़ार बाईस है, तो दो हज़ार पच्चीस तक आपकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होना चाहिए, तीन सालों के अंदर कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होनी चाहिए। अब गवर्नमेंट कहती है कि अगर आपने if the till the date of filing of return अगर आप कोई प्रॉपर्टी को परचेज नहीं कर पाए या कोई कंस्ट्रक्ट नहीं कर पाए, तो गवर्नमेंट एक और ऑप्शन देती है, आप अपनी ड्यू डेट तक, due date of filing of return उस साल की, तक आप उस अमाउंट को Capital Gain अकाउंट में जमा करा दो तो आपका टैक्स नहीं लगेगा। मतलब मेरे पास लेट्स सपोज अभी मेरे को प्रॉपर्टी नहीं मिल रही, मेरे पास ऑप्शंस तो हैं कि दो साल तक मेरे को प्रॉपर्टी खरीदनी है, अभी मेरे को अभी नहीं पता चला यार मेरे को प्रॉपर्टी के मार्च में मैंने एक प्रॉपर्टी सेल करी, जुलाई में मेरे को आईटीआर फाइल करनी है अपनी, मेरे इंडिविजुअल है, जुलाई में आईटीआर फाइल करनी है, मेरे पास ऑप्शन नहीं हो तो मैंने उस अमाउंट को Capital Gain अकाउंट में डिपॉजिट करा दूंगा तो मेरे को टैक्स से एग्जम्पशन मिल जाएगी। बट एक कंडीशन है, उस पैसे को यूज जरूर करना पड़ेगा। मतलब ऐसा नहीं कि हाँ जी जमा करा दिया तो बस ठीक है टैक्स से आपको बच गए। आपको जमा कराने का रीजन क्या हुआ, आपको वो कंस्ट्रक्शन के लिए या फिर परचेजिंग के लिए यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये आता है, एक पॉइंट आता है कि under this section benefit is available only when you purchase a residential house. अगर आप सिर्फ रेजिडेंशियल हाउस परचेज करेंगे तभी ये बेनिफिट अवेलेबल है, अदरवाइज अवेलेबल नहीं है, ठीक है। एक है exemption is available lower of capital gain और अमाउंट इन्वेस्टेड। आपको एक Capital Gain हुआ, लेट सपोज एक एग्जांपल मान के चलते हैं, छह लाख की प्रॉपर्टी परचेज करी आपने, दस लाख की बेच दी, चार लाख का हमारा Capital Gain हुआ, ठीक है। चार लाख का Capital Gain हुआ, आपने उसके बाद आ, इसको नई जो प्रॉपर्टी खरीदी वो पंद्रह लाख की खरीदी, चार लाख का Capital Gain था, पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी है, पूरा एग्जाम्प्ट हो जाएगा चार लाख। बट आपको प्रॉफिट हुआ चार लाख का, Capital Gain हुआ चार लाख का, बट आपने प्रॉपर्टी ही तीन लाख की परचेज करी आगे, तो आपको सिर्फ Capital Gain जो एग्जाम्प्ट होगा वो तीन लाख का होगा, एक लाख का आपका टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। ये है section 54 जिसकी हम बात करते हैं कि आप अपनी प्रॉपर्टी जो सेल करी है उसको आप आगे इन्वेस्ट कर दोगे तो आपका टैक्स बच जाएगा। तो ये जरूर ध्यान रखना है। प्लस आपको ये टाइम पीरियड्स का जरूर ध्यान रखना है, एक साल, दो साल या तीन साल वाली जो है इनका जरूर ध्यान रखना है। लोग टाइम लिमिट में गड़बड़ कर देते हैं। प्लस जो अमाउंट डिपॉजिट कराना होता है Capital Gain अकाउंट स्कीम में भी, उसका भी आप ये पॉइंट बहुत जरूरी है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट में आता हूं, अगर आपने नया हाउस ही बेच दिया, आज मैंने एक प्रॉपर्टी खरीदी थी दो हज़ार पाँच छः में खरीदी थी, दो हज़ार इक्कीस बाईस या बाईस तेईस जो चल रहा है, बाईस तेईस में बेच दी, ठीक है। Capital Gain दोबारा मैंने एक और प्रॉपर्टी खरीद ली, सारा का सारा Capital Gain इन्वेस्ट कर दिया, मैंने एक नया घर खरीद लिया, आईटीआर फाइल कर रहा हूं, मेरा Capital Gain एग्जाम्प्ट। अब क्या होता है, अगर इफ नया घर भी मैंने बेच दिया, पहले तो गवर्नमेंट पहले कहती है आप उसको तीन साल तक नहीं बेच सकते। Tax payer can not sell the new house property within three years from the date of purchase. आप समझ पा रहे हो कौन से घर की बात कर रहा हूं मैं। पहला आपने एक घर खरीदा, उसका टैक्स आया, उसके टैक्स को एग्जम्प्ट कराने के लिए आपने दूसरा घर खरीदा है, तभी फैक्ट 54 की एग्जम्पशन मिल रही है। 54 की एग्जम्पशन मिलने के बाद आपने इस नए घर को ही बेच दिया, तो गवर्नमेंट ये कहती है कि अगर आपने ऐसा कुछ करा तो ये वाला टैक्स जो आपने पहले एग्जम्पशन करा दी थी उस पर टैक्स लगा देंगे पूरा का पूरा।
अब कैसे लगा देंगे, वो आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से माइनस कर देंगे। थोड़ा सा ट्रिकी पॉइंट है, आप जस्ट एक पॉइंट देखिए। पहले आपने एक घर को खरीदा जो कि लेट सपोज हमने खरीदा था उसको 5 लाख का और 11 लाख का बेच दिया, 6 लाख का Capital Gain हमारा एग्जम्प्ट हो गया था, ठीक है, 11 माइनस 5। नई प्रॉपर्टी मैंने खरीदी है 20 लाख रुपए की, 20 की खरीदी है और मैं बेचने जा रहा हूँ उसको 30 लाख रुपए की, ठीक है। गवर्नमेंट कहते हैं जो पहले आपका एग्जाम्प्ट हुआ था 30 लाख रुपए। नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं, what if new house transferred. अगर आपने नया घर खरीदा, पहले कोई घर आपने खरीदा था, मतलब पहले जो घर खरीदा था उसको बेचकर अब नया घर खरीद लिया, तो पहले वाला पूरा का पूरा Capital Gain तो हमारा एग्जाम्प्ट हो गया। अब आपने नया घर खरीदा है तो उस पर एक रिस्ट्रिक्शन डाल दी कि नया घर एग्जाम्पशन तभी मिल पाएगी जब आप उसको 3 साल तक बेचोगे नहीं, ठीक है। अब लेट सपोज आपने उस घर को बेच दिया, तो जो भी पहले Capital Gain एग्जम्प्ट हुआ है वो पूरा का पूरा टैक्स लग जाएगा उस पर। उस टैक्स को लगाने की मतलब लगाने का तरीका क्या बताया, या तो गवर्नमेंट ने कहा कि उस नए घर की कॉस्ट में से हम माइनस कर देंगे, सिंपल, उसकी हम कॉस्ट ही कम मानेंगे। आपने नया घर खरीदा था 20 लाख रुपए का, तो 20 में से पहले तो लेट सपोज हम एक एग्जांपल लेते हैं 6 लाख रुपए का तो हमारा Capital Gain था, वो हमारे पुराने घर पे था, वो हमने एग्जम्पशन ले ली थी। नए घर की कॉस्ट ही हम 20 माइनस से 14 लाख रुपए मानेंगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये बात होती है capital gain calculation on new house sold will be made after considering the new cost of acquisition. New cost यहाँ होगी 20 लाख माइनस 6 लाख का जो पहले Capital Gain हो गया था जिसकी हमने एग्जम्पशन ले ली थी, तो उसको हम माइनस कर देंगे। मतलब आपको ध्यान रखना है कि अगर आपने कोई Capital Gain एग्जम्प्ट भी कराया है तो नया घर आप परचेज कर रहे हो तो नए घर को आप 3 साल तक नहीं बेच सकते हो। अगर आपने बेचा तो आपका जो पहले टैक्स लगा था, जो पहले टैक्स बच गया था, वो एग्जम्प्ट नहीं होगा, उस पर टैक्स लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है अदर एग्जम्पशंस। कुछ और प्रॉपर्टी के भी कुछ और एग्जम्पशंस हमारे पास अवेलेबल होती हैं, जैसे एक 54 EC है। 54 EC क्या कहता है, वो कहता है कि आपने इन्वेस्टमेंट करी है अगर this NHII bonds में या फिर R E C, R E C bonds में, और 6 मंथ्स के अंदर अंदर करी है डेट ऑफ ट्रांसफर से, तो आपको एग्जम्पशन मिल जाएगी Capital Gain की। और ये इन्वेस्टमेंट 50 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब Capital Gain आपका एग्जम्प्ट तो होगा बट वो 50 लाख से ज़्यादा एग्जम्प्ट नहीं हो सकता। उन्होंने एक रिस्ट्रिक्शन अमाउंट को लेकर के एक रिस्ट्रिक्शन डाल दी है, ठीक है। और इन बॉन्ड्स को भी आप 5 सालों तक बेच नहीं सकते। अगर आप बेचते हो तो वही है जो आपको पहले एग्जम्पशन मिल गई थी वो पूरा का पूरा टैक्स लग जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है 54 E, E A, E B, ये भी कुछ एग्जम्पशंस होती हैं इन सेक्शंस में। एक्चुअली क्या है, वो गवर्नमेंट ने कुछ स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज रखी हुई हैं, कुछ यूनिट फंड्स रखे हुए हैं, सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं, उनमें भी अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको क्या कहते हैं एग्जम्पशन मिल जाएगी अपने long term capital gain property की जो टैक्स की एग्जम्पशन मिल जाएगी, आपका Capital Gain एग्जम्प्ट हो जाएगा। और इन पर भी यही पॉइंट है कि आप इनको 6 महीने के अंदर अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, प्लस आप इनको 3 साल तक नहीं बेच सकते हो, ठीक है। होप ये आपको जितना मैंने अभी क्या क्या मैंने अभी बात करी, मैंने रेट्स की बात करी, मैंने गेन्स की बात करी, उसके बाद मैंने section 54 की बात करी, एक इन्वेस्ट करने के लिए न्यू रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी में, 54EC की बात करी, 54EA की बात करी। होप आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी आपकी क्वेरीज हैं, आप लोग हमें ईमेल कर सकते हैं ankush@myonlineca.in पर, और आप हमारी वेबसाइट पर रिक्वेस्ट भी प्लेस करते हैं अगर आपको कुछ भी है। होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। Thank you, thank you very much.